हेलो my YouTube family, कैसे हैं आप लोग? तो स्वागत है आपका अपने इस चैनल अकाउंटिंग गुरुजी में। आज बेसिकली जो वीडियो है हमारी वो है यूजुअली आपके partnership और लॉ से रिलेटेड। आप जानते हैं business law, business law अभी मैंने स्टार्ट किया है, इसका लेसन नंबर सिक्स, जिसकी ये सेकंड वीडियो है। पहली वीडियो नहीं देखी तो मैं आई बटन पर उसका लिंक दे दूंगा, आप जाकर देख सकते हैं। इस वीडियो में मैं बात करूंगा types of partners, partners कितने प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से होते हैं, और उसके बाद राइट्स और ड्यूटीज़ ऑफ partners, क्योंकि इस चैनल, इस चैप्टर में आपको partnership से रिलेटेड जो भी लॉज हैं, जो भी विधियां हैं, वो इसमें दिखाई गई हैं। तो अपन इस टॉपिक को लेंगे और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो जो रहने वाली है वो रहेगी आपका डिसोल्यूशन ऑफ partnership, उसके बेसिस बताऊंगा मैं सारे। तो अगर आप थ्योरी डिस्कस कर रहे हैं, करना चाहते हैं अपनी b.com first year second year से रिलेटेड और ट्वेल्थ से रिलेटेड, तो ये चैनल आपके लिए बहुत ही खास है। चैनल को स्टार्ट कर दिया है आपके लिए और आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि अपकमिंग वीडियोस आप तक पहुंच सकें। चलिए शुरू करते हैं अपने इस वीडियो को दोस्तों। गाइज पहले बात करेंगे partnership. मैंने इसके अगर आपने पहली वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन पर लिंक है, जाकर देखिए। आज हम बात करने वाले हैं types of partners. पार्टनर कितने प्रकार के होते हैं। सबसे पहला पार्टनर जो होता है वो होता है एक्चुअल पार्टनर, वास्तविक पार्टनर। वास्तविक पार्टनर वही पार्टनर होता है जो अपनी पूंजी लगाता है। पूंजी लगाने के बाद अपने सारे काम पार्टनर वाले अधिकार उसको मिलते हैं, पार्टनर वाली ड्यूटीज़ उसको मिलती है। कल को कोई अगर हानि होती है तो उसकी अनलिमिटेड लाइबिलिटीज़ रहती है। अगर कोई हानि होती है तो उसे अपने घर को बेच के भी उस हानि की पूर्ति करनी पड़ेगी। वो उस बात से पीछे नहीं हटता, हट सकता। वो सारे रूल उसके ऊपर लागू होते हैं जो एक सामान्य साझेदार के ऊपर लागू होते हैं, उसे कहा जाता है वास्तविक साझेदार। दूसरा होता है गत्य अवरोध या प्रदर्शन द्वारा साझेदार, जिसे हम होल्डिंग आउट पार्टनर कहते हैं। जी हाँ दोस्त, ये होल्डिंग आउट पार्टनर क्या होता है? ये वो पार्टनर होता है जिसके लिए प्रचार किया जाता है कि ये पार्टनर है और वो उसका विरोध भी ना करे। जैसे कि एक पार्टनर फर्म का पार्टनर नहीं है, वो आकर दुकान पर बैठ जाता है, फर्म पर बैठ जाता है, गल्ले पर बैठ जाता है ऑफिस में, और बाहर वालों को ये लगता है कि ये पार्टनर है, ये इस फर्म का, इन बंदों का पार्टनर है। और जब उसके, उससे कहा जाता है क्या तुम इस फर्म के पार्टनर हो, तो वो मना भी नहीं करता कि नहीं मैं तो नहीं हूँ। तो उसको कहते हैं गत्य अवरोध या प्रदर्शन द्वारा साझेदार। वो इस तरह का प्रदर्शन करता है कि yes I am the partner of that firm, लेकिन वो है नहीं, और उसका विरोध भी नहीं करता। उसको बोलते हैं होल्डिंग आउट पार्टनर। इसके बाद अब इसकी जिम्मेदारी क्या रहती है? कल को अगर व्यापार में कोई केस लगता है, लाइबिलिटी आती है, तो अनफॉर्चुनेटली इसके ऊपर भी ये लाइबिलिटी पड़ सकती है, ये इसका नुकसान है। नेक्स्ट आता है निष्क्रिय साझेदार, जिसे स्लीपिंग पार्टनर कहते हैं। अब ये वो पार्टनर होता है जो ना तो काम करता है, और ना ही ये बस पैसा लगाता है फर्म में। इसका काम बस ये होता है कि फर्म में पैसा लगाना, ये फर्म के किसी भी काम में, संचालन में भाग नहीं लेता। जी हाँ दोस्त, संचालन में भाग नहीं लेता, बस पूंजी लगाता है और जो प्रॉफिट होता है उसकी इसकी वो इसका अधिकार होता है, वो इसको मिलता है। और जब ये अवकाश ग्रहण करता है तो इसे इसे अवकाश ग्रहण करने के लिए, रिटायर होने के लिए कोई पब्लिक इन्फॉर्मेशन देने की ज़रूरत नहीं होती, इसको डायरेक्ट रिटायरमेंट मिल सकता है। नेक्स्ट टॉपिक आता है केवल लाभ में साझेदार। ये भी वो इसी रिलेटेड ही पार्टनर है। ये पार्टनर बस पैसा लगाता है और पैसा लगा के बस बिजनेस स्टार्ट करवा देता है और उसके जो भी लाभ होता है वो इसे मिल जाता है। एक होता है गाइस जिसे हम कहते हैं इनकमिंग पार्टनर, जिसे हम आगंतुक साझेदार भी कहते हैं हिंदी में। इनकमिंग पार्टनर क्या होता है, जिसे कि ए और बी ने फर्म को स्टार्ट किया partnership को और वो चल रही है अच्छी खासी partnership, और दो चार साल के बाद कोई नया पार्टनर सी जो कहता है कि मुझे भी partnership में ले लो, तो जब कोई नया पार्टनर किसी चलती हुई फर्म के बीच में ऐड होता है partnership में तो उसको आगंतुक या इनकमिंग partners कहते हैं। आप अकाउंटिंग में चैप्टर भी पढ़ते हैं admission of a new partner, ये वही है। इसके बाद एक होता है रिटायर पार्टनर, ऐसा ऐसा साझेदार जिसका टाइम पीरियड जो जिसे लगता है या तो उसको आपसी में कोई झगड़ा हो गया है या उसे और कहीं से और अच्छी ऑफर मिल रही है या वो अब काम नहीं करना चाहता, वो फर्म से अलग होना चाहता है, तो वो जो फर्म से अलग होता है उसको रिटायरमेंट कहते हैं, अवकाश ग्रहण। तो इसको अवकाश ग्रहण करने वाला साझेदार या रिटायर पार्टनर भी कहते हैं। तो ये सारे मैंने टॉपिक आपको समझाए कि partners कितने प्रकार के होते हैं। वैसे तो और भी होते हैं, लेकिन ये बेसिक बेसिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिनमें से कोई एक टॉपिक आपको आपके अपकमिंग एग्जाम्स में मिल सकता है। अब बात करते हैं राइट ऑफ partners, किसी भी साझेदार के क्या-क्या अधिकार हो सकते हैं। नंबर एक, सबसे पहला राइट होता है right to take part in the conduct of business, यानी कि जो व्यापार का संचालन होता है, जो वर्क होता है, उसमें भाग लेने का अधिकार। कोई उसे मना नहीं कर सकता कि तुम ये काम नहीं करोगे, तुम घर जाओ, उसको भाग लेने का अधिकार। दूसरा, उसको कंसल्ट करने का अधिकार है, इनके सलाह देने का अधिकार है, क्योंकि उसने फर्म में पैसा लगाया है। तीसरा, उसे अधिकार है, उसे अधिकार है impact book of the firm, यानी कि व्यापार की पुस्तकों को देखने का अधिकार है। जो भी अकाउंट्स बुक्स होती हैं उसको वो देख सकता है, उसको इसके पास ये अधिकार होता है। जो फर्म का लाभ होता है, प्रॉफिट होता है, उसे लेने का उसके पास अधिकार होता है। कैपिटल पर इंटरेस्ट लेने का उसके पास अधिकार होता है। अगर उसने फर्म को कोई लोन दिया हुआ है तो उस लोन पर इंटरेस्ट लेने का भी उसको अधिकार होता है। जी हाँ दोस्त, और अगर कोई कंपनसेशन बनता है, उससे कोई हानि होती है, तो वो कंपनसेशन लेने का भी अधिकारी होता है। जी हाँ दोस्त, और अगर आपातकाल आता है तो उसमें भी उसके अधिकार तय होते हैं। अगर इमरजेंसी कोई आती है तो इमरजेंसी के लिए भी उसके पास कोई अधिकार होते हैं। और अगर वो फर्म से अलग होता है तो जिस साल वो अलग हुआ है उस साल के बीच में जो भी इसका लाभ बनता है उसे लाभ लेने का अधिकार होता है। ये सारे अधिकार होते हैं partners के, लेकिन डिपेंड करता है वो पार्टनर किस तरीके का। अगर वो नॉर्मल पार्टनर है, एक्चुअल पार्टनर है तो ही उसके सारे सारे अधिकार बनते हैं। अगर वो और किसी तरह का पार्टनर है तो उसके अधिकार जो है यहाँ पर कम हो जाते हैं। देखिए, आपने एक बात सुनी होगी, जब किसी को कोई अधिकार दिया जाता है तो उसके साथ साथ कर्तव्य भी दिए जाते हैं। जब किसी को कोई ड्यूटी दी जाती है तो उसके साथ राइट्स भी दी जाती हैं। तो राइट्स मैंने बता दिया, अब बात करेंगे हम ड्यूटीज़ की। सबसे पहली ड्यूटी है अपना टू ऑब्जर्व गुड फेथ, यानी कि ईमानदारी से काम करना, सद्भावना से काम करना, धोखाधड़ी ना करना। दूसरा टू रेंडर ट्रू अकाउंट्स, यानी कि हिसाब ठीक रखना, जो लेन देन का हिसाब है उसमें धोखाधड़ी ना करे कि करा कुछ और दिखाया कुछ, ये नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है टू गिव फुल इंफॉर्मेशन। आप सब में अगर A B C they are three partner in a partnership firm, तो उन्हें एक दूसरे से अच्छी इंफॉर्मेशन शेयर करनी चाहिए, यानी कि कुछ छुपाना नहीं चाहिए। To immediate indemnity of the fraud, यानी कि जो फ्रॉड है उसकी क्षतिपूर्ति करनी होगी अगर पकड़े गए तो, अगर आपने कपट किया है तो उसकी आपको भरपाई करनी पड़ेगी। जानबूझकर कोई लापरवाही करते हो तो उसका भी कंपनसेशन आपको देना पड़ेगा। हानि होगी तो उसमें आपको हिस्सा मिलेगा, आप उससे पीछे नहीं हट सकते। और ये ध्यान रहे कि to use the partnership property for the firm only, जो फर्म की प्रॉपर्टीज़ होती हैं उसका यूज़ आप केवल फर्म के लिए कर सकते हो, अपने निजी प्रयोग के लिए नहीं कर सकते। आप ये नहीं कह सकते कि इसको तो मैं अपने घर ले जा लेता हूँ, मेरे बच्चे काम आ जाएगा, ऐसा नहीं चलेगा। To account for private profit, यानी कि व्यक्तिगत लाभों का हिसाब देना। अगर आपने कोई प्राइवेट प्रॉफिट अर्न किया है बिजनेस से तो उसका हिसाब आपको देना पड़ेगा। To act within authority, यानी कि अधिकार क्षेत्रों में कार्य करना पड़ेगा। आपको अपने अधिकार से बाहर जाके कोई काम नहीं करना है जो आपके अधिकार में नहीं आता। To be liable jointly and severally, कुल मिलाकर जो संयुक्त एवं पृथक दायित्व, एक दायित्व एक लाइबिलिटी होती है सबकी इकट्ठी और एक लाइबिलिटी होती है अलग से मेरी इंडिविजुअली, तो दोनों लाइबिलिटीज को आपको फेस करना है, उससे पीछे नहीं हटना है। नेक्स्ट है नॉट टू असाइन राइट्स, यानी कि अधिकार हस्तांतरण नहीं करना चाहिए। आपको जो अधिकार दिए हैं वो आपको दिए हैं, मिस्टर ए को जो अधिकार दिए हैं वो मिस्टर ए को दिए हैं, वो उसको बी को या सी को ट्रांसफ़र नहीं कर सकता। ऐसे ही आपकी जो कर्तव्य हैं वो आपको दिए गए हैं, वो आपके ही हैं, आप किसी और को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। These are the rights and the duties of the of the part of a partner in a partnership firm. तो this is this chapter is very important for your upcoming exams. तो अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिएगा और थ्योरी अपने इस चैनल पर चुटकियों में आपको समझा दूंगा मैं। अगर थोड़े थोड़े टॉपिक्स क्लियर होते रहें तो आपको स्टडी में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर पहली बार देख रहे हैं तो। और हम अगली वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक लेंगे डिसोल्यूशन ऑफ partnership फर्म, तो उसे देखना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।
How'd you get so far? How'd you get so far?